Hello everyone, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूटूब चैनल LWT जॉब में जवाहर विद्या मंदे से सिक्षक भरती का नया विज्यापन जारी किया गया है जिसमें सभी राज्यों के कैंडिडेट आविधन कर सकते हैं सेलरी के साथ में DA, other things, benefits भी जो है आप लोगों को प्रवाइड होंगे PRT के लिए BAD वाले भी जो है आविधन कर सकते हैं Level 6 के according सेलरी रहेगी सेलरी आप लोगों को thumbnail में नजर आ ही रही होगी Counselor and Wellness Teacher की सेलरी 55,800 रहने वाली है Trained graduate teachers की सेलरी 70,050 रहेगी और post graduate teachers की सेलरी 74,100 रहने वाली है सभी पोस्ट जो है regular रहेगी और चलिए subject देख लेते हैं Official website पर कौन कौन से subject में vacancy है Primary teachers में 6 vacancy है regular basis पर है DL Ed या Beard वाले आविधन कर सकते हैं 1 English की, Hindi की 2 vacancy है Maths की 1 vacancy है PRT, EBS की 1 vacancy है और Sanskrit की 1 vacancy में आई हुई है Graduation के साथ में आप लोगों ने DL Ed किया हो या Beard किया हो आविधन कर सकते हैं बिना seat ed clear किया हुए Counselor के लिए 1 vacancy है ये भी regular basis पर है Graduate हों आप या post graduate psychology में साथ में आपके पास डिपलोमा होना चाहिए Career Guidance and Counseling का ठीक है? और 3 साल का जो है वो अनुवब भी जो है इसमें मांगा गया है Trained graduate teachers के लिए 2 vacancy एक maths की है और एक English की है इसमें जो है graduation mathematics के साथ में या फिर applied mathematics के साथ में ठीक है? Main subject के रूप में आपने graduation में पढ़ा हो maths और beard होना चाहिए Post graduate teachers में 4 vacancy है Physics की, Maths की और Economics में 2 post है Post graduate आप हूँ और साथ में beard Beard बिल्कुल post graduate teachers के लिए चाहिए Vacancy जो है कहां से जारी की गई है तो जवाहर विद्या मंदिर श्यामली रांची से vacancy है तो बिल्कुल नया विग्यापन है कल की ही date में जारी किया गया है 20 October 2014 General Essential Criteria and Condition में इन्होंने लिखा है कि minimum 50% marks आपके secondary, graduation, post graduation जिस भी subject में जिस भी post के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं तो सम्में 50% marks आपके होने ही चाहिए DLAD, BAD, ITEP जो भी आपने किया है अधिक्तम जो है 40 verse है यहाँ पर is और 20 October 2014 date को मान कर जो है आप यहाँ पर is calculation आप कर सकते हैं Teaching experience आपका तीन साल का होना चाहिए और यह teaching experience जिस subject के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उसी subject में मांगा गया है Proficiency to teach in English and Hindi medium Hindi, English, Medium दोनों में पढ़ाना होगा तो इसमें Hindi, Medium वाले, English, Medium वाले सभी apply कर पाएंगे अब देख लेते हैं Application Procedure तो इसमें जो है application fees बहुत जादा है 1000 रूपीज application fees रखी गई है Demand draft आपको बनाना है Bank में जाकर जवाहर विद्या मंदिर पेवल एड राची के नाम से चीक है और आप लोगों को application form कहां से मिलेगा तो official website पर चले आएं और वहाँ पर career section पर आप click कर लेंगे तो वहाँ पर application form आपको मिल जाएगा इसमें जो है इनोंने लिखा है कि online form भी जो है आप लोगों को fill करना है और offline mode में भी भेजना है demand draft by register post या courier या speed post करेंगे address ये लिखेंगे और इसमें जो है पूरा एक मन्त आप लोगों को मिल रहा है apply करने के लिए जो भी interested candidate है तो ये official website का link है selection procedure क्या रहेगा तो इनोंने लिखा है कि return test होगा return test होगा जो भी return test qualify कर लेंगे तो उनका class demo होगा personal interview रहने वाला है ठीक है और इसकी जो सूचना है आप लोगों को email या telephone के द्वारा दी जाएगी तो ये पूरा notification मैं आप लोगों को बता दिया है अगर आप form fill करेंगे तो पूरा जो है अच्छे से दुबारा पढ़ लेंगे अब आप लोगों को बता देती हूँ application form कहा मिलेगा official website पर आना है जवाहर विद्या मंदिर इसमें आप लोगों को advertisement तो आपको दिखाई दे ही गया है जवी एम शामलाल सौरी शामली स्टाफ रिक्रूट्मेंट अडवर्टीजमेंट 2025 ठीक है यहाँ पर देख सकते हैं और application form के लिए वहाँ पर आपको बताया था career section देखेगा आप लोगों को यह career section है इस पर click कर लें और यहाँ पर online recruitment application form 2025 बस इस पर click कर लेना है मिलेंगे next video में next vacancy के साथ किसी भी राज़े की vacancy होगी आप लोगों को बिल्कुल बताया जाएगा समय पर thank you